सत श्री अकाल जी, मैं हूं साडा किसान से लवप्रीत सिंह। हमारे किसान भाइयों का कहना है कि हमने मुच्छल चौ से एक लगाया था, लेकिन उसमें झंडा रोग, ये बकानी रोग बहुत ज़्यादा आ रहा है, क्या करें। हमने तो पहली खाद में ये बारह त्रेड फंगीसाइड आता है वो भी डाल दिया, जैविक में जो ट्राइकोडर्मा और सुडोमोनास फंगीसाइड आता है वो भी डाल दिया, इसके अलावा हमने थायोफ्टामिथाइल जो सत्तर परसेंट वाला फंगीसाइड होता है वो भी डाल दिया, लेकिन ये बकानी रोग, झंडा रोग रुकने का नाम ही नहीं ले रहा, हम क्या करें। इसके अलावा हमारे रिश्तेदार भाई ने ना एक फोटो भेजी थी कि ये वाला पाउडर डालना, हमने पिछले साल डाला था, बहुत ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट मिला था, वो भी डाल दिया, लेकिन ये बकानी रोग, झंडा रोग बढ़ता ही जा रहा है, क्या करें। दोस्तों अगर आपने भी मुच्छल चौ से एक या basmati की कोई भी वैरायटी है जिसमें झंडा रोग आता है, जैसे basmati सत्रह अठारह, ग्यारह इक्कीस या अठारह सैंतालीस, सोलह बानवे, जो भी वैरायटी लगाई है उसमें अगर झंडा रोग आ रहा है तो आपको मैं आज एक ऐसा देसी फार्मूला बताने जा रहा हूँ ना जो कि तुरंत तुरंत कंट्रोल करेगा। ऐसा नहीं कि पाँच छः दिन बाद, बाद, बाद काम करेगा, तुरंत जैसी डाला तुरंत आपका झंडा रोग खत्म, वहीं पर रुक जाएगा, हैंड ब्रेक लग जाएंगे। आपने करना क्या है, सबसे पहले तो तुम आपने अपना सारा जो लगा लेना है, आपने जो भी फंगीसाइड डालना है डाल लेना है। जब आपके खेतों में ये झंडा रोग या बकानी रोग आ जाए तब आपने ये मेरा फार्मूला अपनाना है। आपने करना क्या है, सबसे पहले तो आपने अपने खेतों में ताज़ा पानी लगाना है, वो भी हल्का, ऐसे नहीं पूरा फुल भर कर लगा देना है, ऐसा नहीं कि बारिश पड़ गई यार ऐसे ही डाल देती हैं। हमने जल्दबाजी नहीं करनी, सब्र से काम लेना है। सबसे पहले तो आपने अपने खेतों में ताज़ा पानी लाना है और हल्का लगाना है। उसके बाद शाम के समय आपने यूरिया लेनी है, उसमें पानी का छिट्टा मारना है और एक एकड़ का 800 ग्राम मीठा सोडा लेना है, उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इस यूरिया खाद में, अच्छी तरह से दाने दाने पर मिक्स कर लेना, जहाँ के अच्छी तरह से पूरा टाइम लगाना है। और उसके बाद शाम के समय इसका छिट्टा लगाना है, कौन से खेत जहाँ पर झंडा रोग आया हुआ है। बस उसके बाद जब ये पानी जीर जे, खड़ा नहीं होना चाहिए, जब ये पानी हमारी जमीन पी जे उसके बाद ही अपने ताज़ा पानी लगाना है। इतना सा काम करना, आपके खेतों में झंडा रोग क्या होता है आप भूल ही जाओगे। आप तो अपने पड़ोसी को भी ये बोलोगे ये झंडा रोग किस चिड़िया का नाम है, हमें तो नहीं मालूम। इतना ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। जहाँ पर झंडा रोग होगा ना वहीं पर हैंड ब्रेक लगा देगा। आप आप ये सोचोगे हमने इतना ज़्यादा खर्च कर लिया, लेकिन ये तो छोटी सी चीज़ है, मीठा सोडा हर किसान भाई जानता है, सिर्फ ये डालना है कितना 800 ग्राम प्रति एकड़ का। सावधानी क्या बरतनी है, सबसे पहले तो हमने ताज़ा पानी लगाना है, वो भी हल्का। शाम के समय यूरिया के साथ 800 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ये मीठा सोडा अच्छी से मिक्स कर कर छिट्टा लगाना है। जब ये पानी, ताज़ा पानी हमारे ज़मीन जीर जे पी जे खत्म हो जाए, उसके बाद ही हमने दूसरा ताज़ा पानी लगाना है। सब्र रखना है, जल्दबाजी नहीं करनी है, बस इतनी सी सावधानी बरतनी है और आप देखेंगे कि आपके खेतों में झंडा रोग बिल्कुल खत्म हो जाएगा। ऐसा लगेगा कि झंडा रोग कभी आया नहीं था, जहां पर झंडा रोग आया था वहीं पर रुक जाएगा। एक बार आप ये मेरा फार्मूला अपना कर देखिए, उसके बाद मुझे कमेंट कर जरूर बताना कि आपको रिजल्ट कैसा मिला। आज की वीडियो में इतना ही, अब दे इजाजत, धन्यवाद दोस्तों।